तुनिशा केस में शीज़ान का पहला बयान, पुलिस को बताई ब्रेकअप की वजह। इसके पहले भी खुद की जान लेने की कोशिश कर चुकी थी एक्ट्रेस। तुनिशा शर्मा केस में अब नए नए पहलू सामने आ रहे हैं। अली बाबा दास्तान कबूल के सेट पर तुनिशा ने अपनी जान ले ली। खुदकुशी के लिए मजबूर करने का आरोप उनके एक्स बॉयफ्रेंड शीज़ान मोहम्मद खान पर लगा है। वो पुलिस हिरासत में हैं और अब उन्होंने तुनिशा केस में अपना पहला बयान दिया है। रिपोर्ट्स के मुताबिक शीज़ान खान ने पुलिस की पूछताछ में बताया कि खुदकुशी करने से कुछ दिनों पहले तुनिशा शर्मा खुद की जान लेने की कोशिश कर चुकी थी, लेकिन उस समय शीज़ान ने उन्हें बचा लिया था। शीज़ान ने इसके बारे में तुनिशा की मां को भी बताया था और उसका खास ख्याल रखने के लिए कहा था। वहीं शीज़ान ने ब्रेकअप की वजह भी बताई। शीज़ान ने शुरुआती तौर पर जो बयान दिया है उसमें इस बात का खुलासा किया है कि दोनों कलाकार एक दूसरे के साथ रिलेशनशिप में थे, ये सच है, लेकिन दोनों के धर्म अलग थे और उम्र में बड़ा अंतर था, इसलिए उन्होंने ब्रेकअप कर लिया था। वेल, अब देखते हैं कि शीज़ान के बयान से इस केस में क्या नए नए डेवलपमेंट्स देखने को मिलते हैं। टीम tellymasala की तरफ से तुनिशा शर्मा को भावपूर्ण श्रद्धांजलि।